Hello friends, welcome to electrical IQ. Friends, आज की इस video में मैं आपको एक कोर्स के बारे में बताऊंगा जो है electrical safety के ऊपर। तो आप लोग को पता ही है कि electrical safety कितना इम्पोर्टेंट होता है और आप लोग को थोड़ा electrical safety के बारे में जानना भी ज़रूरी है। तो ये कोर्स आप लोग को ज़रूर करना चाहिए। हालांकि ये कोर्स आपको फ्री में मिल रहे हैं, लेकिन सर्टिफिकेट अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको थोड़ा अमाउंट पे करना पड़ेगा। लेकिन नॉलेज गेन करने के लिए ये कोर्स आप ज़रूर करें। सर्टिफिकेट इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, नॉलेज बहुत इम्पोर्टेंट है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको ये कोर्स कैसे करना है। तो ये कोर्स जो है वो ओ एस एच अकेडमी की तरफ से आपको मिल रहे हैं। तो इस साइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप यहाँ से आ, इस साइट पे आ सकते हैं। और तो जब आप इस साइट पे आएंगे तो आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस आएगा जहाँ पे आप देख सकते हैं कि electrical safety for employees basic ये कोर्स का नाम है, ये है वो कोर्स। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये कोर्स तो दो मॉड्यूल्स में है, वन आवर का कोर्स है और ये कोर्स आपको फ्री में मिल रहे हैं, लेकिन सर्टिफिकेट के लिए आपको यहाँ पे आ, ये अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो हमें सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, हम जस्ट ये कोर्स आ, सीखना चाहते हैं। ये कोर्स जस्ट नॉलेज के लिए हम ये कोर्स करेंगे। तो हम स्टार्ट कोर्स में जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा एक इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आ, बहुत सारे सेक्शन है, जैसे 1.1, 1.2 और ऐसे करके आपको नीचे कुछ क्वेश्चन आपको दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर देके आपको इस सेक्शन पार करके ये video देखना है और इसी ऐसे ये कोर्स आपको आ, करना है। तो आपके सामने आ, कुछ electrical safety के ऊपर कुछ दिया गया होगा, तो उसी रिलेटेड आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आपको उसका आंसर दे के फिर नेक्स्ट में क्लिक करना है। तो चलिए करके देखते हैं। तो मैं ऐसे ही आपको आपको दिखाने के लिए मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी में आंसर दे के दिखाता हूँ आपको कैसे ये करना है। तो फिर नेक्स्ट क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया गया है what is voltage, what is ampere, what is ohm. हाँ, ऐसे आपको ये पूरा पढ़ना है। ये इस इसमें भी आपको थोड़ा नॉलेज गेन होगा और उसी के बाद ही आपको ये क्वेश्चन का आंसर देना है। जैसे ही यहाँ पे लिखा है which of the following is the unit use to measure the resistance to the flow of electrical current. तो आ, जो रेजिस्टेंस का यूनिट क्या है यही यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस का यूनिट क्या है, ओहम है।
तो आपको यहाँ पे ओहम पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। हाँ तो ये ये पूरा जो पैराग्राफ दिया गया है आपको ऐसे अच्छे से रीड करना है, उसके बाद ही इसका आंसर दे के फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ऐसे नहीं आप कुछ भी यहाँ पे क्लिक कर दें। मैं आपको यहाँ पे दिखाने के लिए जल्दी जल्दी में क्लिक कर कर दे रहा हूँ, तो आपको ऐसे नहीं करना है, आपको थोड़ा अच्छे से ये जो बोला गया है ऊपर जो पैराग्राफ दिया गया है वो पढ़ना है, तो फिर आंसर देना है। ये स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर है, तो ये आंसर मैंने दे दिया। उसके बाद ये ओवरलोड हैजार्ड के ऊपर, चलिए इसका भी मैंने आंसर दे दिया। अभी ये video स्टार्ट हो गया, तो ये video यहाँ पे आ गया, तो ये video भी आपको देखना है। इसमें भी इसके बाद ये video ख़त्म होने के बाद आपको नेक्स्ट मॉड्यूल में फिर जाना है। तो ऐसे ही आप ये कोर्स कर सकते हैं और इसमें आपको बहुत अच्छा ज्ञान, बहुत अच्छा नॉलेज आपको मिलेगा electrical safety के ऊपर। तो I think आपको ये video अच्छा लगा होगा और I hope आप ये कोर्स ज़रूर करेंगे। तो video अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए। Thank you.